अस्सलाम वालेकुम। तो Redmi ने लॉन्च कर दिया है तो Redmi A2 Plus smartphone को ग्लोबल मार्केट में, और यहाँ पर स्मार्टफोन को जो फर्स्ट लुक है वो रिवील हो चुका है। Redmi A2 Plus smartphone का जो डिज़ाइन है बिल्कुल सिमिलर है अपने प्रेडिसेसर जो कि Redmi A1 Plus था। डिज़ाइन काफ़ी मिनिमल रखा गया है, काफ़ी क्लीन रखा गया है। स्मार्टफोन की रियर साइड पर आपको डुअल टोन वाला एक स्क्वायर डिज़ाइन में कैमरा मॉड्यूल दिया गया, जहाँ पर आपको ब्लैक कलर में आपको डुअल कैमरा सेटअप और जो ब्लू कलर है वहाँ पर आपको एलईडी फ्लैश लाइट देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन के बॉटम साइड पर Redmi की ब्रांड देखने को मिल जाती है और जो स्मार्टफोन एक राउंड एजेस के साथ आता है, बॉक्स डिज़ाइन यहाँ पर नहीं है। बिल्ड क्वालिटी वो प्लास्टिक की फ्रेम भी आपको प्लास्टिक का ही देखने को मिल जाता है और ये जो स्मार्टफोन एक लेदर फिनिशिंग डिज़ाइन के साथ आता है। स्मार्टफोन जो ब्लैक कलर में रिवील किया जा चुका है, ब्लू कलर में रिवील हो चुका है और ग्रीन कलर में जो स्मार्टफोन रिवील किया जा चुका है। स्मार्टफोन के रियर साइड पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको देखने को मिल जाता है और 192 ग्राम स्मार्टफोन का वेट रखा गया और 9.1 mm स्मार्टफोन की जो वो थिकनेस रखी गई है। Redmi A2 Plus smartphone का जो डिज़ाइन है काफ़ी मिनिमल मिनिमल है, काफ़ी क्लीन रखा गया और जिस प्राइस में आने वाला है उस प्राइस के हिसाब से ये जो डिज़ाइन है टू बी रियली फेयर मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। Redmi A2 Plus one में दिया गया 6.5 इंच का एक एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला I P S display जो कि ड्यू ड्रॉप नॉच के साथ आता है। 400 निट्स की यहाँ पर ब्राइटनेस आपको देखने को मिल जाती है, 270 की पैड डेंसिटी है, 81% की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है। स्मार्टफोन का जो डिस्प्ले ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो कि नहीं है वो रिफ्रेश रेट नहीं है। यहाँ पर एटलीस्ट इस प्राइस कैटेगरी में जो आने वाला है उसमें यहाँ पर डेफिनेटली 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश यहाँ पर डेफिनेटली देना चाहिए था। बाकी आप फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन देते या ना देता, लेकिन 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट आपको देना चाहिए था। बाकी जो स्मार्टफोन का जो डिस्प्ले है बड़े साइज़ का डिस्प्ले, वाइड डिस्प्ले है, तो आपको यहाँ पर जो मीडिया कंजप्शन के टाइम पर या गेमिंग के टाइम पर आपको बड़ा सा अच्छे भले साइज़ चीज़ें जो है विजिबल देखने को मिलेगी और ब्राइटनेस के मामले में ज़्यादा आपको स्ट्रगल करना नहीं पड़ेगा मीडिया कंजप्शन और बाकी चीज़ों में, आउटडोर में भी और इंडोर में भी। Redmi A2 Plus one में दिया गया MediaTek Helio G36 का प्रोसेसर जो कि 12 नैनोमीटर के फैब्रिकेशन पर बेस है और पावर we are G eighty three twenty का जी पी यू आपको देखने को मिल जाता है। Redmi A2 Plus जो स्मार्टफोन है वो दो जी बत्तीस जी बी, तीन बत्तीस जी बी और तीन चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट के साथ आता है, जो कि E double M C five point one के स्टोर टाइप के साथ आता है। एंड्रॉयड 13 के साथ आपको गो एडिशन मी आई का देखने को मिल जाता है। फुल फ्लेज वर्जन यहाँ पर नहीं दिया गया है, ज़ाहिर है प्रोसेसर इतना पावरफुल नहीं है, आर्डिनरी प्रोसेसर है, तो गेमिंग के लिए या बाकी हैवी टास्क के लिए आप इस स्मार्टफोन से बिल्कुल भी तवक्कुआत ना रखिए। आम इस्तेमाल में ठीक है, अगर व्हाट्सएप फेसबुक वगैरह आप चलाना चाहते हो या कोई कैंडी क्रश वगैरह गेम आपने खेलना हो और फ़ोन कॉल वगैरह के लिए जो स्मार्टफोन है बेस्ट है। बाकी बहुत ज़्यादा हैवी मल्टीटास्किंग के लिए नहीं बनाया गया है। Redmi A2 Plus smartphone की प्राइस एंड अवेलेबिलिटी की बात हो तो ये जो स्मार्टफोन है इंडियन मार्केट में लॉन्च हो चुका है और यहाँ पर अगर मैं कन्वर्जन प्राइस की बात करूँ तो इस स्मार्टफोन की जो प्राइस है वो करीब आपको देखने को मिल जाएगी अट्ठाईस उनतीस हज़ार रुपये वो कन्वर्जन प्राइस है और कुछ टैक्स वगैरह ऐड करेंगे तो मे बी पैंतीस हज़ार तक ये स्मार्टफोन मैक्सिमम जा सकता है। रही बात लॉन्च डेट की, तो ये जो स्मार्टफोन ईद उल ईद उल अज़हा से कुछ टाइम पहले लॉन्च हो सकता है, उम्मीद यही है। बाकी अब टाइम बताए कि कब ये लॉन्च हो जाता है और किस प्राइस में ये लॉन्च होगा। Redmi A2 Plus smartphone के रियर साइड पर डुअल कैमरा सेटअप है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो मेन कैमरा है वो यहाँ पर आठ मेगापिक्सल का दिया गया एफ टू पॉइंट ज़ीरो पर के साथ और एक फालतू का सेंसर दिया गया जो कि डेप्थ सेंसर है। जबकि फ्रंट पर आपको ड्यू ड्रॉप नॉच में पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिल जाता है एफ टू पॉइंट टू अपर्चर के साथ। और Redmi A2 Plus जो स्मार्टफोन है मैक्सिमम फुल एच डी प्लस पे रिकॉर्डिंग कर सकता है फ्रंट कैमरा से भी और रियर कैमरा से भी थर्टी फ्रेम पर सेकंड पे। कैमरा की बात करूँ तो आपने ज़्यादा तो नहीं रखनी है, एक तो प्रोसेसर इतना कमज़ोर इतना हैंडल नहीं कर पाएगा और दूसरा यहाँ पर मेगापिक्सल भी इतनी ज़्यादा कम रखी गई है तो आपको ज़्यादा डिटेल बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली। Redmi A2 Plus smart में दिया गया पाँच एम एच की बैटरी, लेकिन कोई भी फास्ट चार्ज नहीं है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव ऑडियो जैक और एक सिंगल स्पीकर आपको देखने को मिल जाता है। Redmi A2 Plus जो स्मार्टफोन है एक्सेप्ट डिज़ाइन बाकी कुछ हद तक यहाँ पर थोड़ा सा आप सक्सेसर कह सकते हो Redmi A1 Plus का, लेकिन तमाम जो स्पेक्स है वो आलमोस्ट सिमिलर ही रखे गए हैं। आप क्या सोचिए इस मामले के बारे में, do let me know in the comment section. अल्लाह हाफिज़।